नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल INNERPEace में। दोस्तों, आशा है कि आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। दोस्तों, अपने लक्ष्य की ओर देखते हुए आप अपनी तैयारी करते रहिए, आपको सफलता जरूर मिलेगी। आज हम आपके सामने UK MCQ 20 लेके आए हैं। चलिए दोस्तों, आइए बात करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम अपने कुछ मित्रों अशोक सिंह थयाड़ जी का, प्रमोद पांडे जी का और कोमल जोशी जी का धन्यवाद कहना चाहते हैं। आप सभी लोगों ने INNERPEace के एजुकेशन फंड में अपना अमूल्य योगदान दिया है। दोस्तों, अगर आप भी इसी तरीके से फंड में योगदान देना चाहते हैं तो हमारे PayTM number nine four double one double seven six three one nine में योगदान कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर वन दोस्तों जो आज बात करता है वो ये कह रहा है कि प्रजामंडल आंदोलन किस से संबंधित है। क्वेश्चन ध्यान से देखिए, प्रजामंडल आंदोलन किससे संबंधित है? ऑप्शन ए पौड़ी गढ़वाल, चमोली, टिहरी या अल्मोड़ा। अगर आपने इसका आंसर बता दिया हो तो दोस्तों हम बताएं इसका आंसर है टिहरी गढ़वाल, सी। आइए दोस्तों इस पर देखते हैं। अब अगर प्रजामंडल आंदोलन से पहले हम उत्तराखंड की स्वतंत्रता से पहले की स्थिति देखते हैं तो दोस्तों स्वतंत्रता से पहले हुआ क्या था? जैसा उत्तराखंड आज हम देख रहे हैं कुमाऊं गढ़वाल, कुछ ऐसा ना हो कि ये कुछ ऐसा था जैसा फिगर में दिख रहा है। ये जो आपको दिख रही है ये है गढ़वाल रियासत, जहाँ पर पवार राजवंश या परमार राजवंश का शासन चलता था। और इसके अलावा दोस्तों जो स्थिति आपको ज़्यादा दिखेगी यहाँ पे वो है गढ़वाल ज़िले की, अल्मोड़ा जिला और नैनीताल जिला, तीन एरिया ये ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंदर आते थे। तो जब दोस्तों अगर देखें तो यहाँ एक स्थिति ये रहेगी कि इन इन तीन जिलों में इधर, इधर और इधर तो स्वतंत्रता के लिए कांग्रेस और जितने भी संगठन है वो हाथ पांव मारेंगे और यहाँ पर स्वतंत्रता के लिए एक जनांदोलन बन रहा है, चल रहा है। लेकिन गढ़वाल रियासत पे कोई भी हाथ नहीं डाल रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पॉलिटिकल अवेयरनेस कम है, प्लस राजा का सपोर्ट भी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कोई भी पॉलिटिकल पार्टी इस तरीके से उसके विरुद्ध नहीं होना चाह रही है। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये लोग स्वतंत्र नहीं होना चाहते हैं, तो ये लोग भी धीरे-धीरे अपनी स्वतंत्रता का काम कर रहे थे। और इसी पर बहुत बड़ा काम जो किया 1939 पे यहाँ पे हुआ दोस्तों, वो थे श्री देव सुमन, जिन्होंने और दौलत राम, नगेंद्र सकलानी और भी लोग थे, नागेंद्र सकलानी जी, इन सभी के प्रयास से प्रजामंडल की स्थापना हुई। इसका काम ही एक था कि स्वतंत्रता आंदोलन को विस्तार देना और पॉलिटिकल अवेयरनेस को बढ़ावा देना, लोगों को संगठित करना। ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट नाम है देव सुमन। इनके नाम पे गढ़वाल में एक विश्वविद्यालय भी है जिस पर हम अभी आगे डिस्कस करेंगे। अब आगे देखते हैं तो 1944 में ये देव सुमन जो है अनिश्चित काल की भूख हड़ताल पर बैठ गए। ये बहुत बड़े हमारे यहाँ पे पॉलिटिकल लीडर माने जाएंगे। और दोस्तों सोचिए कितना बड़ा योगदान है कि चौरासी दिन की भूख हड़ताल के बाद इनकी मृत्यु हो गई।
और भारत की आज़ादी के बाद अब 1947 में देश तो आज़ाद हो गया, लेकिन जो ये पवार राजवंश के अंदर का जो एरिया था, टिहरी गढ़वाल जिसको आप कह रहे थे, वो दोस्तों स्वतंत्र नहीं हो पाया। तो यहाँ के लोगों ने क्या किया, विद्रोह किया राजा के। अब अंतिम राजा जो राजा मानवेंद्र शाह थे, इन्होंने 1949 में विलीनीकरण प्रपत्र पर हस्ताक्षर कर दिया, मतलब कि इन्होंने अपनी रियासत को भारत में विलीन कर लिया। और 1 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को 49 को टिहरी जो था दोस्तों संयुक्त प्रांत, दोस्तों यहाँ पर प्रांत भी है, संयुक्त प्रांत जिसे कि आप उत्तर प्रदेश कहते हैं, का जिला बन गया। तो ये कुछ बातें थी आज के क्वेश्चन से संबंधित और श्री देव सुमन जी से संबंधित। और दोस्तों हम आपको एक बात बताएँ, हमारे कुछ मित्र पूछ रहे थे कि उत्तराखंड के अंतिम राजा कौन थे। तो दोस्तों उत्तराखंड के अंतिम राजा राजा मानवेंद्र शाह हैं, जो कि पवार राजवंश के अंतिम शासक थे, क्योंकि 1949 में जब विलीनीकरण प्रपत्र साइन हुआ भारत के साथ, तब राजा मानवेंद्र शाह ही थे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 2, सही युग्म का चयन करें। देखिए दोस्तों कितना सरल सा क्वेश्चन आया हुआ है। हम हमेशा आपको बताते हैं कि ये सरल क्वेश्चन 99% आप सही कर लेते हैं, 1% आपके गलत होने के चांस होते हैं। उस 1% को आपको हटाना है और सफलता को प्राप्त करना है दोस्तों। तो ऑप्शन एक है नानक मत्ता उधम सिंह नगर में, ऑप्शन बी है झंडा मेला देहरादून में, यमुनोत्री और गंगोत्री मंदिर उत्तरकाशी में, या डी उपरोक्त सभी सही। आपने अपना आंसर दे दिया हो दोस्तों, तो इसका आंसर है डी उपरोक्त सभी। तो दोस्तों थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। देखिए हम लोकेशंस को देख लेते हैं, बार बार हम आपको लोकेशन बताते रहते हैं। ये देहरादून की लोकेशन हो गई दोस्तों, ये उधम सिंह नगर की लोकेशन हो गई अगर आप इसको देख पा रहे होंगे तो, और जो हमारा अंतिम था वो था उत्तरकाशी, ये उत्तरकाशी की लोकेशन हो जाती है। इस तरीके से क्वेश्चन क्लियर हो जाता है दोस्तों। अब दोस्तों आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। देखिए दोस्तों एक सरल क्वेश्चन फिर से पूछा गया उत्तराखंड में कि जलवायु परिवर्तन का कारण क्या है। Green house gas climate change के लिए, ओजोन परत का क्षरण और डीके ऑफ ओजोन परत, प्रदूषण और उपरोक्त सभी। आपने अपना आंसर दे दिया हो तो दोस्तों इसका आंसर है डी, क्योंकि climate change green house gas की वजह से भी होगा, ओजोन परत में डिप्लीशन होता है ओजोन लेयर में तो भी हमारे पर जलवायु परिवर्तन आ रहा है, प्रदूषण के कारण भी आ रहा है, इसलिए ऑप्शन इसका डी है। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, फिर से दोस्तों एक क्वेश्चन देखिए, बायोलॉजी से कितना सिंपल क्वेश्चन पूछा गया, मानव शरीर में कुल कितनी हड्डियाँ होती हैं। देखिए दोस्तों सिंपल क्वेश्चन है और एक नंबर आराम से पकड़ सकते हैं, हो सकता है कहीं आपको किसी एग्जाम में मिल जाए। 201, 200, 206 और 211, शायद ये क्वेश्चन तो आप सभी को पता होगा, आंसर है 206। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कि उत्तराखंड के गढ़वाल मंडल में कौन सा जिला स्थित नहीं है। फिर से देखिए दोस्तों, हमारी टीम ने दोस्तों रिसर्च अपने काम को देखते हुए पीछे पाया है कि बहुत से ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि हमारे गढ़वाल और कुमाऊं पे इजी क्वेश्चंस वहाँ पे पूछे जा रहे हैं, और कोशिश रहती है कि इन सारे क्वेश्चन को बनाया जाए, और हम आपको ट्रेंड पता करने के लिए इन क्वेश्चन को जरूर बताते हैं। तो क्वेश्चन फिर से पढ़ते हैं, उत्तराखंड के गढ़वाल जिले में कौन सा जिला स्थित नहीं है। देखिए दोस्तों गलती यहाँ हो जाती है, सब कहेंगे तो बड़ा सरल है लेकिन नहीं है पूछा गया है। चमोली, उत्तरकाशी, पौड़ी या बागेश्वर। कई बार होता क्या है दोस्तों, जल्दी में पढ़ा और कौन सा जिला स्थित है, अच्छा चलो चमोली यहाँ है, बस नीचे पढ़ा ही नहीं और आंसर दे दिया चमोली, बल्कि आंसर है नहीं है, तो ये है बागेश्वर डी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इस पर थोड़ा सा एक बार और डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों हमारे उत्तराखंड में टोटल थर्टीन डिस्ट्रिक्ट्स हैं और जिसमें सात गढ़वाल में और छः कुमाऊं में है। और कुमाऊं और गढ़वाल की जो विभाजक रेखा है ये देखिए, इस मैप में हमने आपको क्लियरली बता दिया। दोस्तों अब देखते हैं गढ़वाल के कुमाऊं के ज़िले पिथौरागढ़, बागेश्वर, चंपावत, अल्मोड़ा, नैनीताल, उधम सिंह नगर, शायद आपको क्लियर हो गए होंगे। और गढ़वाल के चमोली, उत्तरकाशी, रुद्रप्रयाग, टिहरी गढ़वाल, पौड़ी गढ़वाल, देहरादून और हरिद्वार। इस तरीके से आपको ये सारे याद हो जाने चाहिए। और आप दोस्तों अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। निम्न में कौन उत्तराखंड राज्य का विश्वविद्यालय नहीं है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि कौन सा उत्तराखंड राज्य, उत्तराखंड का राज्य विश्वविद्यालय नहीं है। क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है ध्यान से देखिए। कुमाऊं विश्वविद्यालय, श्रीदेव सुमन विश्वविद्यालय, गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय, एच एन बी मेडिकल विश्वविद्यालय। अगर आपने चारों ऑप्शन देख लिए हों तो आपका आंसर दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि यह है गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय, जो कि उत्तराखंड का राज्य विश्वविद्यालय नहीं है। आइए थोड़ा थोड़ा इनके बारे में जानते हैं। सबसे पहले बात करते हैं आंसर गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय के लिए। गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय 4 मार्च 1902 को इसकी स्थापना स्वामी श्रद्धानंद जी ने की थी। और बेसिकली मैकाले अपनी शिक्षा नीति लेके आया था, तो मैकाले की शिक्षा नीति के स्वदेशी विकल्प के रूप में दोस्तों इसको स्वामी श्रद्धानंद जी ने स्थापित किया था। और आज अगर इसकी स्थिति कहें तो आज एक डीम्ड यूनिवर्सिटी है और फुली फंडेड है यूजीसी या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा। यूजीसी मतलब यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसको पूर्ण रूप से फंड कर रही है, तो ये राज्य विश्वविद्यालय नहीं है। गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय का हेडक्वार्टर हरिद्वार में है दोस्तों। ये क्वेश्चन क्लियर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं। अगला ऑप्शन जो था वो कुमाऊं विश्वविद्यालय था, एक राज्य विश्वविद्यालय है, 1973 में इस्टेब्लिश हुआ था। और कुमाऊं यूनिवर्सिटी तीन कैंपस हैं दोस्तों, अल्मोड़ा, नैनीताल और भीमताल, और 35 एफिलिएटेड गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं। आप इसको भी याद कर लीजिए। अगला जो ऑप्शन है वो है श्रीदेव सुमन उत्तराखंड विश्वविद्यालय। दोस्तों इसके बारे में कहें तो उत्तराखंड राज्य का विश्वविद्यालय के रूप में स्थापित किया गया है और ये जो है टिहरी गढ़वाल जिले में स्थापित है। दोस्तों श्रीदेव सुमन के बारे में हम पहले बता चुके हैं कि कौन है और ये भी क्लियर हो जाते हैं। अगला जो क्वेश्चन आता है हेमवती नंदन बहुगुणा मेडिकल विश्वविद्यालय। दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन था मेडिकल विश्वविद्यालय, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये जो विश्वविद्यालय 2014 में स्थापित किया गया और देहरादून में मेडिकल कॉलेज के लिए, और ये राज्य विश्वविद्यालय है। अब यहाँ पर एक कन्फ्यूजन लोगों के मन में रहता है कि हेमवती नंद, हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल विश्वविद्यालय भी एक विश्वविद्यालय है जो कि श्रीनगर गढ़वाल में जिस, जिस है, और लेकिन ये अब एक केंद्रीय विश्वविद्यालय हो गया दोस्तों, याद रखिए राज्य विश्वविद्यालय नहीं है। तो ये कुछ बातें थी दोस्तों। अब हम आगे बढ़ते हैं। निम्न में कौन एक उत्तराखंड का लोक नृत्य नहीं है?
चौफला, झुमेला, छोलिया और गिद्धा। दोस्तों अगर आपने चारों ऑप्शंस देख लिए हों तो चौफला, झुमेला और छोलिया तीनों के तीनों उत्तराखंड के नृत्य हैं, लेकिन गिद्धा नृत्य जो है डी इसका आंसर है, वो उत्तराखंड का लोक नृत्य नहीं है, वो पंजाब का लोक नृत्य है, जो कि पंजाब में स्पेशली महिलाओं द्वारा किया जाता है गिद्धा। देखिए गिद्धा महिलाओं द्वारा किया गया नृत्य होता है जो कि पंजाब में किया जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो अगला क्वेश्चन आएगा वो है निम्न कौन सा दर्रा उत्तराखंड में स्थित नहीं है? लिपुलेख दर्रा, माणा दर्रा, सिल्ला दर्रा और डिप्सा दर्रा। तो दोस्तों अगर आपने अपना आंसर दे दिया हो तो ये जो तीन दर्रे हैं, लिपुलेख, माणा और सिल्ला, तीनों के तीनों उत्तराखंड में, लेकिन डिप्सा दर्रा ये उत्तराखंड में नहीं है, आंसर डी है, क्योंकि डिप्सा दर्रा हिमाचल प्रदेश में कुल्लू और स्पीति डिस्ट्रिक्ट में, कुल्लू और स्पीति के बीच है दोस्तों। तो ये याद रखिएगा डिप्सा दर्रा। और अभी बहुत जल्दी हमारी टीम दोस्तों दर्रों के बारे में, उत्तराखंड के दर्रों के बारे में आपके सामने एक वीडियो लेके आएगी जो आपको दर्रों को और अच्छी तरह क्लियर कर देगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत का राष्ट्रीय जलचर जीव क्या है? क्वेश्चन बहुत ध्यान से सुनिएगा, राष्ट्रीय जलचर जीव, नेशनल एक्वेटिक एनिमल कहते हैं दोस्तों उसको। तो ए है मगरमच्छ, बी है कछुआ, सी है नदी डॉल्फिन और डी है रोहू मछली। आप अपना आंसर दे चुके होंगे, तो आंसर है नदी डॉल्फिन, सी। आइए थोड़ा सा एक्वेटिक एनिमल के बारे में बात करें। मीठे पानी की जो डॉल्फिन होती है ये भारत की राष्ट्रीय जलीय जीव है, नेशनल एक्वेटिक एनिमल है। ये जो है दोस्तों स्तनधारी जंतु है। देखिए ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, ध्यान दीजिएगा। और एक बड़ी स्पेशल बात है कि गंगा की शुद्धता को भी प्रकट करती है, क्योंकि ये जो एनिमल है ये केवल मीठे और शुद्ध पानी में होता है और गंगा में हो रहा है, तो इट मीन्स गंगा शुद्ध है। ये थोड़ा बहुत आप मान सकते हैं इन बातों को, हालांकि बहुत सारे आंकड़े अभी जो गंगा की अशुद्धता और बारे बारे में बताए जा रहे हैं जो सही भी हैं, पॉल्यूशन के हिसाब से हमने गंगा को बहुत गंदा कर दिया है। अब बात करते हैं, अभी हम नदी डॉल्फिन के बारे में कह रहे हैं, तो 2009 में ही सरकार ने इसको गंगेटिक डॉल्फिन को, गंगा के डॉल्फिन को नेशनल एक्वेटिक एनिमल घोषित किया है। रीजन ये रहे हैं दोस्तों कि इस जो ये इसका पिक है दोस्तों, इसको हमें बचाना है, इसको बचाने के लिए ऐसा काम किया गया है दोस्तों। तो आगे बढ़ें, अगला क्वेश्चन है मानव विकास रिपोर्ट, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स कौन प्रकाशित करता है? आप सभी लोगों ने इसका नाम सुना होगा। Option A UNDP, option B विश्व bank, option C IMF, option D UNICEF. दोस्तों इसका आंसर है UNDPA, United Nation Development Programme. आइए थोड़ी बात करें मानव विकास सूचकांक, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स एक सूचकांक होता है। बेसिकली दोस्तों ये क्या है, ज़्यादा टेंशन नहीं लीजिए, सिंपल समझिए कि एक ऐसा सूचकांक है जो बताता है कि कोई देश विकसित है, विकासशील है या अविकसित है। बस इस, इस कॉन्सेप्ट को आप ध्यान दीजिए कि देश की बारे में बताता है। और इसके तीन बहुत महत्वपूर्ण संकेतक होते हैं, एक होता है एसडीआई का जीवन प्रत्याशा, शिक्षा और प्रति व्यक्ति आय। तीनों को फिर से देख लेते हैं।
लाइफ एक्सपेक्टेंसी, जीवन प्रत्याशा, कितनी जीवन जी रहे हैं वहाँ पे लोग, उसके आधार पर देश को बताएँगे। शिक्षा, कैसी एजुकेशन है लोगों की, कितने प्रतिशत एजुकेशन है, और पर कैपिटा इनकम, प्रति व्यक्ति कितनी लोगों की इनकम है, ये तीनों तथ्यों के आधार पर इसकी बात की जाती है दोस्तों। और एचडीआई का विकास जो था हमारे पड़ोसी मुल्क पाकिस्तानी, वैसे तो हर जगह ये मतलब जो है उल्टे ही काम करते हैं दोस्तों, इनके बारे में कहना है। बस यहाँ पे एक अर्थशास्त्री हैं, उनका नाम है महबूब उल हक, इन्होंने डेवलप किया है दोस्तों इसको। और यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा इसको प्रकाशित किया जाता है, ये याद कीजिएगा। अच्छा, एक चीज़ और याद कीजिएगा, हमारे एक बहुत ही फेमस अर्थशास्त्री हैं अमर्त्य सेन जी, उनने भी इसमें एक चौथा इंडिकेटर डाला और इसको कुछ और अच्छा संशोधित रूप इसका दिया है। और अमर्त्य सेन को, अमर्त्य सेन की बात हो गई दोस्तों। अगला क्वेश्चन नंबर ग्यारह आता है, उत्तराखंड में मुट्ठी शब्द का प्रयोग किसकी माप के लिए प्रयुक्त होता है? मुट्ठी शब्द का दोस्तों पेड़ की माप के लिए, भूमि की माप के लिए, अनाज या नदी की चौड़ाई। कितना सिंपल क्वेश्चन दोस्तों आया हुआ है और इसका आंसर है भूमि की माप के लिए। भूमि को मापा जाता है, इतनी मुट्ठी भूमि, फिर उस मुट्ठी से नाली, तो ये हमारे यहाँ पे प्रयुक्त होने वाले नॉर्मल से इंडिकेटर्स हैं दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह। अच्छा क्वेश्चन आया है, बैंकिंग सेक्टर का क्वेश्चन है जो कि उत्तराखंड में पूछा गया है, लेकिन क्योंकि हर जगह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इकोनॉमी क्वेश्चन माना जा सकता है। एम आई सी आर प्रणाली का उपयोग इनमें से किस क्षेत्र में होता है? मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्नाइजर नाम होता है एम आई सी आर का, बता दें तो बैंक में होगा, होटल में होगा, अस्पताल में होगा, घर में होगा दोस्तों। तो इसका आंसर है दोस्तों ए, बैंक में। आइए थोड़ा एम आई सी आर के बारे में जानते हैं। मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्नाइजर जो कोड है, ये एक टेक्नोलॉजी है जो मेनली बैंकिंग इंडस्ट्री में यूज होती है और इसका पर्पज है processing and clearances of cheque and other document. Basically cheque का जो होता है क्लियरेंसेस होते हैं और प्रोसेसिंग इससे चेक की जाती है दोस्तों। होता क्या है कि चेक के नीचे एक एम आई सी आर लाइन होती है, अगर आप देख पा रहे हो तो यहाँ पर एक रेड लाइन से आपको दिखा रहे होंगे। ये एम आई सी आर लाइन जो होती है दोस्तों, ये टिप इंक्लूड करती है डॉक्यूमेंट टाइप, मतलब बैंक का कोड बताएगी, बैंक अकाउंट नंबर बताएगी, चेक नंबर बताएगी, ये सारे कुछ इसमें डेटा होते हैं जिसके बेस पे बैंक इंडस्ट्रीज काम, बैंक काम करती है। इंडस्ट्रीज में ज़्यादा यूज नहीं होता, बैंक्स में बेसिकली यूज हो रहा है। और ये आईसीआईसीआई बैंक का एक चेक दिखा के हम आपको यहाँ पर बता पा रहे हैं दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, Question number thirteen, doctor Pitambar Dutt Barthwal Hindi academy की स्थापना कहाँ की गई है? हरिद्वार, नैनीताल, देहरादून और ऋषिकेश। तो दोस्तों इसका आंसर है सी, देहरादून। अच्छा, आइए थोड़ा सा इसके बारे में जानें। तो डॉक्टर पीताम्बर दत्त बर्थवाल हिंदी जो यूनिवर्सिटी है वो देहरादून में स्थापित की गई है। और ये जो पीताम्बर दत्त बर्थवाल जी हैं, हिंदी में डीलिट की उपाधि लेने वाले उत्तराखंड देश के पहले शोधार्थी हैं, उत्तराखंड के नहीं देश के पहले शोधार्थी थे, याद कीजिएगा। डीलिट की आ सकता है क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, इंपॉर्टेंट है कि संतोष ट्रॉफी का संबंध किससे है? ये क्वेश्चन भी आया है, हॉकी, फुटबॉल, क्रिकेट या टेनिस। संतोष ट्रॉफी, तो दोस्तों आंसर है बी फुटबॉल। संतोष ट्रॉफी जो ऑल इंडिया फुटबॉल महासंघ, all India federation of football जो ऑल इंडिया फेडरेशन फुटबॉल जो है के तहत स्टेट, हर राज्य की टीम हो सकती है जो भी राज्य हैं, और गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस के द्वारा खेले जाने वाली फुटबॉल नॉकआउट प्रतियोगिता है। अच्छा, राज्य तो समझ में आ गए, कौन से सरकारी संस्थान है दोस्तों जो फुटबॉल में जाते हैं? तो बेसिकली आपको बता दें, आपने सुना होगा रेलवे की टीम, आपने सुना होगा डिफेंस की टीम, ऐसी टीमें भी इसमें भाग लेती हैं और ये हर साल खेली जाती है। और सबसे पहले 1941 मतलब स्वतंत्रता से पहले खेली गई थी और बंगाल इसका पहला विनर था और बंगाल में ही खेली भी गई थी। और जबकि 1941 में हुआ था तब भी बंगाल जीता था, और जो 2017 में संतोष ट्रॉफी हुई थी उसे भी बंगाल ने ही जीता था। और बंगाल अब तक 32 बार, पश्चिम बंगाल अभी तक 32 बार इसे जीत चुका है दोस्तों, हाईएस्ट नंबर जीतने का इसी का है। और अंतिम वर्ष जब बंगाल ने गोवा को इसे हराया था दोस्तों। संतोष ट्रॉफी के बारे में बात हो गई। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हम पंद्रह क्वेश्चन आपके लिए छोड़े जा रहे हैं, इसका आंसर आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर दीजिएगा। तो क्वेश्चन है कि आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना किस समझौते के अंतर्गत हुई थी? ब्रेटन वुड समझौता, ब्रेटन स्टोन समझौता, ब्रेटन मनी समझौता, एस वुड समझौता। दोस्तों अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में नीचे लिखना जरूर दीजिएगा। हम अपने अगले वीडियो UK MCQ 21 में इसी तरीके के क्वेश्चंस लेके आपके सामने आएंगे। अच्छा दोस्तों, हम आपको एक बात बताएं, हमारे वीडियोस को आपके शेयर बहुत अच्छी तरह से मिल रहे हैं और जो हमें बहुत ही इनकरेज करते हैं। तो दोस्तों इसी प्रकार हमारे वीडियो को अपने फेसबुक पेज पर और अपने व्हाट्सएप के ग्रुप्स पे ज़रूर शेयर कीजिए। Thank you दोस्तों। आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर तो आप कर ही रहे हैं। अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल का बटन दबाना ना भूलें। Thank you दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग.